दोस्तों नमस्कार, Pandey Guruji चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे Ratio and Proportion. तो उससे पहले आप हमारे चैनल Pandey Guruji को Subscribe नहीं किए हैं तो Subscribe ज़रूर करें और बेल बटन को प्रेस ज़रूर करें। मैं डेली वीडियो आपको रेलवे एग्जामिनेशन से रिलेटेड सारे प्लेलिस्ट में बना के रखा हूँ। आप कोई वीडियो को अभी तक नहीं देखें, जैसे मैथ का, जीएस का, जीके का, रीजनिंग का, तो आप यहाँ प्लेलिस्ट में जाएँ और वीडियो को देखें। तो आज हम लोग सीखेंगे Ratio and Proportion. उससे पहले हम आपको बता दें कि हमारे Website www.itofficerjob.com है। आप वहां पे जाके जितने भी एग्जामिनेशन रिलेटेड MCQ है वो आप टेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं टाइमर सेट करके रखा हूँ। जैसे आप यहाँ पे जाइए, एनालॉजी का मैं वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया हूँ अपने चैनल Pandey Guruji पे, आप नहीं देखें तो उसको जाके देखें। और उसके बाद वीडियो देखने के बाद आप प्रैक्टिस के लिए यहाँ पे आएँ। मैं ये लिंक अपने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो वहाँ पे जाके आप क्लिक करके मोबाइल पे भी जा अपने ओपन करके आप टेस्ट दे सकते हैं। जैसे यहाँ पे स्टार्ट क्विज कीजिए, उसके बाद स्टार्ट क्विज करने से यहाँ पे क्वेश्चन ओपन हो जाएगा। क्वेश्चन ओपन होने के बाद आप नेक्स्ट करके नेक्स्ट 10 क्वेश्चन रहेगा। और आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि टाइमर सेट किया हुआ है, 5 मिनट में आपको 10 क्वेश्चन को सॉल्व करूँगा। तो जैसे जैसे आप प्रैक्टिस बढ़ते जाएगा मैं टाइमिंग को कम कर दूंगा ताकि आपका फ्री ऑफ कॉस्ट एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन यहीं पे आप कर सकें। तो इस वेबसाइट को आप विजिट करें और मैं डेली यहाँ पे क्विज डालता हूँ, आप क्विज को सॉल्व करें। क्विज सॉल्व करने के बाद अपनी नॉलेज को टेस्ट करें। तो चलिए आज हम लोग सीखते हैं कि Ratio and Proportion. तो सबसे पहले आपको बेसिक फंक्शनैलिटी बताऊंगा Ratio का, बेसिक फार्मूला, टिप्स, Ratio होता क्या है, Proportion होता क्या है और उसके किस टाइप का क्वेश्चन रेलवे एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, क्योंकि टोटली क्वेश्चन अलग होते हैं। आप यदि बैंक की तैयारी कर रहे हैं तो SSC से रिलेवेंट हो सकता है, बट बैंकिंग सिस्टम से और Ratio and Proportion का जो क्वेश्चन होता है वो रेलवे में थोड़ा सा डिफरेंट होता है। तो आप इस वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिए, मैं आपको बताऊंगा सबसे पहले कि कॉन्सेप्ट, उसके बाद क्वेश्चन, उसके बाद पैटर्न। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले Ratio से। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं Ratio. तो Ratio होता है क्या? Ratio क्या एक बेसिकली फ्रैक्शन होता है। सपोज हमारे पास दो डिजिट नंबर है ए एंड बी, तो इसको Ratio के रूप में हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? इसको रिप्रेजेंट करते हैं A is to B. Means कोई भी नंबर आप उसका फ्रैक्शन हो तो उसको रिप्रेजेंट करते हैं A is to B। इसको क्या बोलते हैं? Ratio बोलते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास दो नंबर है, एक ए है उसके बाद बी है। ए को क्या बोलते हैं? इसको फर्स्ट नंबर भी बोलते हैं, फर्स्ट नंबर और एंटीसीडेंट बोलते हैं, ANTECEDENT, तो एग्जामिनेशन में Group-D में क्वेश्चन भी आ सकता है कि A is to B को, ए को क्या बोलते हैं और बी को क्या बोलते हैं। तो आपको बेसिक कॉन्सेप्ट के रूप में आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। बी को क्या बोलते हैं? सेकेंड नंबर, और इसको क्या बोलते हैं? कंसीक्वेंट, QUENT। तो बी को कंसीक्वेंट बोलते हैं। तो बेसिकली Ratio को जो A is to B का होता है उसको हम लोग Ratio बोलते हैं, और ये A is to B के रूप में होता है। फॉर एग्जांपल, एक एग्जांपल लेते हैं। सपोज हमारे पास दो नंबर है 5 और 6, तो इसको हम लोग रिप्रेजेंट कैसे करेंगे? 5:6। तो 5 को क्या बोलते हैं? एंटीसीडेंट बोल देंगे और फर्स्ट नंबर बोल देंगे, और 6 को क्या बोल देंगे? कंसिक्वेंट नंबर बोलते हैं। यहाँ पे एक बेसिक कॉन्सेप्ट है पहला कि आप यदि Ratio को कोई भी नंबर से डिवीजन करते हैं या मल्टीप्लिकेशन करते हैं बोथ the number में, तो उसका क्या होता है, उसमें Ratio में कोई इफेक्ट नहीं होता है, और वो नंबर क्या होना चाहिए? नॉन जीरो होना चाहिए, नॉन जीरो होना चाहिए। सपोज हमारे पास नंबर है 5:6, तो इसको हम लोग कोई भी नंबर से सपोज 2 से मल्टीप्लिकेशन करते हैं और 2 से मल्टीप्लिकेशन नीचे करते हैं, तो इसका कोई Ratio में इफेक्ट नहीं होगा। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है Ratio के, मीन्स कोई भी नंबर को आप डिवीजन करते हैं या मल्टीप्लिकेशन करते हैं with the non zero number, then ratio will be not affected. तो आगे देखते हैं हम लोग Proportion क्या होता है। Proportion basically the equality of the two ratio को हम लोग क्या बोलते हैं? Proportion बोलते हैं। जैसे suppose A is to B equal to C is to D, तो इसको दो Ratio का जो इक्वालिटी होता है उसको क्या बोलते हैं हम लोग? Proportion. इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, A is to B proportion C is to D, तो दोनों सेम है। तो जब भी दो Ratio का इक्वलिटी होता है, उसको इक्वलिटी मीन्स इक्वल होता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? Proportion बोलते हैं। यहाँ पे ए एंड डी को हम लोग क्या बोलते हैं? Extreme, EXTRMS, T EXT, sorry E spelling गलत है, EXTREMES, extremes. And B and C को क्या बोलेंगे? बी एंड सी को क्या बोलते हैं? बी एंड सी को बोलते हैं mean terms, MEAN TERMS। तो दोस्तों यहाँ पे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट फार्मूला है, उसको आप याद रखते हैं कि product of Product of means equal to product of extremes. Means एक फार्मूला है कि product of means equal to product of extreme, means B into C equal to A into D। जैसे आप यहाँ पे इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि A is to B equal to C is to D, तो A into D equal to B into C। वैसे भी हम लोग मैथमेटिक्स में जानते भी हैं कि A equal में क्रॉस वेरीफाई करते हैं तो वह इक्वल होता है, वो हम लोग Proportion में भी अप्लाई कर सकते हैं। कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट आपको बताते हैं कि फोर्थ प्रोपोर्शनल क्या होता है। कि फोर्थ प्रोपोर्शनल होता है कि जब कोई भी ratio A to B equal to C to D है तो ए डी क्या होता है कि fourth proportional of A B and C होता है। ऐसे ही क्या होता है थर्ड प्रोपोर्शनल, तो A is to B C is to D, तो सी क्या है third proportional of A into B। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, आपको पता होना चाहिए। तो एक अगला देखते हैं थर्ड कॉन्सेप्ट। थर्ड कॉन्सेप्ट में होता है comparison of ratio. Comparison of ratio में आप कोई भी Ratio को कंपैरिजन करेंगे कैसे करेंगे, तो फॉर एग्जांपल हमारे पास दो Ratio है, A is to B is greater than C is to D, then A by B is greater than C is to D। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है। उसके बाद चौथा है कंपाउंड Ratio. सपोज हमारे पास एक Ratio है A is to B C is to D E is to F, then compound of ratio is A E C is to B D F। तो ऐसे ये कॉन्सेप्ट है। तो आप दोस्तों ये पूरे कॉन्सेप्ट को आप नोटपैड में लिख सकते हैं या कहीं पे याद रख सकते हैं कि फोर्थ प्रोपोर्शनल किसको बोलते हैं, थर्ड प्रोपोर्शनल किसको बोलते हैं, कंपैरिजन का Ratio किसको बोलते हैं, कंपाउंड Ratio क्या होता है। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट आपको याद रखना बहुत ही ज़रूरी है ताकि आप कोई भी क्वेश्चन Ratio और Proportion से आए तो आपको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो आगे हम आपको कुछ और कॉन्सेप्ट बताते हैं Ratio Proportional से, ताकि आपको कोई भी क्वेश्चन को सॉल्व करने में ईजी हो। उसके बाद जो फिफ्थ है वो है डुप्लीकेट ऑफ Ratio.
Means suppose 10 10 is to 20 है, तो यहाँ पे क्या क्या 10 का डुप्लीकेट है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं कि 1 into 10 is to 2 into 10, 10 10 duplicate है, तो यहाँ पे आप एलिमिनेट कर सकते हैं, तो 1 is to 2, या ऐसे इसको बोलते हैं हम लोग duplicacy of the ratio, sub duplicate of ratio. Sub duplicate ratio mean suppose हमारे पास Ratio है A is to B equal to, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, root A is to root B, तो इसको बोलते हैं हम लोग सब डुप्लीकेट ऑफ Ratio. उसके बाद होता है triplicate ratio, TRIPlicate ratio. तो सपोज A is to B है, तो उसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं कि A cube is to B cube. Mean suppose हमारे पास एक Ratio है 30 ratio 60, तो यहाँ पे 3 into 10 हो गया 30 is to sorry 6 into 10, तो 3 10 यहाँ पे हटा जाएगा तो 1 is to 2। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है Ratio का। तो आपको हम कुछ क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाते हैं कि Ratio से किस टाइप का क्वेश्चन आते हैं, आप वो क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन Ratio को। यहाँ तक आपको कोई भी कॉन्सेप्ट में समझ में नहीं आया तो आप हमारे चैनल पे आप कमेंट कर सकते हैं, हमारे फेसबुक पे भी कमेंट कर सकते हैं, और आप जैसे वीडियो देख के आप हमारे वेबसाइट www.itofficerjob.com पे जाके प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आपको बताते हैं कि क्वेश्चन कैसे आते हैं और उसको सॉल्व कैसे करना है। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि find the fourth proportional to 4 9 12। जिसे आपको बताया था कॉन्सेप्ट में फोर्थ प्रोपोर्शनल कि डी क्या होता है कि ए बी सी का तीनों का फोर्थ प्रोपोर्शनल होता है। तो क्वेश्चन में बेसिकली पूछा गया है कि आपको एक fourth proportional D A B C दिया हुआ है, तो आपको डी फाइंड आउट करना है। तो सपोज आप यहाँ पे डी इक्वल टू एक्स मान लीजिए, तो 4 4 is to 9 is to 12 is to x। तो जैसे कि हम आपको बताया था कि क्वेश्चन में कि जो कॉन्सेप्ट में जो बताया था आपको कि product of mean equal to product of extreme, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, तब भी आप क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो आपको जैसे बताया था कि A into D equal to B into C, तो ए क्या है 4 है, तो 4 इंटू 4, 4 इंटू डी क्या है x है, 4 into x equal to B into C, B क्या है 9 है, तो 9 इंटू 12। तो आप इसको जैसे सॉल्व करेंगे 9 into 12 divided by 4, 4 3 3 9 3 into 20 equal to 27। तो फोर्थ प्रोपोर्शनल इस क्वेश्चन का क्या हो गया 27 हो जाएगा। वैसे आप कोई भी क्वेश्चन में आपको दिया रहेगा कि सपोज फाइंड आउट करना है 16 और क्वेश्चन 2 का 16 और कोई भी नंबर ले लीजिए, 16 और 36 का थर्ड प्रोपोर्शनल निकालना है, तो आपको कैसे फाइंड आउट कैसे करेंगे वो आपको बताते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो 16 is to 36, 36 is to x, तो आप इसको ऐसे ही सब सॉल्व कीजिए, 16 into x equal to 36 into 36, तो x equal to 36 into 36 by 16। इसको आप सॉल्व करेंगे तो क्या आ गया आंसर 81। तो ऐसे आपको डायरेक्ट डी का वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए नहीं बोला जाएगा, आपको थर्ड प्रोपोर्शनल फोर्थ प्रोपोर्शनल कैसे फाइंड आउट करना है वो बताया जाएगा। देखते हैं कुछ और क्वेश्चन, उसके बाद मैं आपको एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा आपको, जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे टाइप के क्वेश्चन कवर करूंगा Ratio एंड प्रोपोर्शनल के लिए कि आपको इसे कैसे सॉल्व करना है। तो इस वीडियो में लास्ट में एक और क्वेश्चन देखते हैं कैसे सॉल्व करते हैं। एक बेसिक कॉन्सेप्ट है, सपोज आपको कोई भी नंबर दिया हुआ रहेगा या सपोज 672 दिया हुआ है, तो आपको उसको Ratio, उसका Ratio क्या में डिवाइड करना है 5:3 में। तो इस टाइप का क्वेश्चन को आप सॉल्व करने के लिए कैसे करते हैं तो आपको बताते हैं। सबसे पहले आप Ratio जो भी दिया हुआ था उसको दोनों को ऐड कर दीजिए। तो 5 3 क्या हुआ 8 हुआ। 8 को आप जैसे ही आपको फर्स्ट पार्ट निकालना है, सेकंड पार्ट निकालना है, दोनों पार्ट निकालना है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, 672 को आप मल्टीप्लाई कीजिए फर्स्ट पार्ट से पहले 5 बाय टोटल जो भी ऐड होता है ऐड करके आया उसको मल्टीप्लाई कीजिए। आप इसको सॉल्व जैसे करेंगे उसका आंसर आएगा 622। सेकंड पार्ट के लिए निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, 3 बाय डिवाइडेड बाय 8, इसको आप सॉल्व करेंगे तो 252 आएगा। तो कभी कभी Group-D में क्वेश्चन इस टाइप का आ सकता है कि आपको कोई भी नंबर दिया हुआ है उसको Ratio आपको दे दिया गया तो उसको आप स्प्लिट फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट में कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो दोस्तों इस Ratio and Proportion का बेसिक कॉन्सेप्ट में इस वीडियो में आज इतना ही। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के साथ आपको ट्रिक्स बताऊंगा कि क्यों कैसे आप कोई भी स्टेप को स्किप करें ताकि आप बिना लिखे आप क्वेश्चन को सॉल्व करें। तो इस वीडियो को देखते रहिए। हमारे चैनल में नए हैं तो Pandey Guruji को Subscribe जरूर करें और दोस्तों को Share करना ना भूलें। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।